दोस्तों, वेरबो गांव इंडोनेशिया का एक छोटा और बेहद खूबसूरत गांव है। इस गांव को देखने के बाद लाखों लोगों की आंखें सुकून महसूस करने लगती है। इस गांव की प्राकृतिक सुंदरता को शब्दों में बयां कर पाना बहुत मुश्किल है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ये गांव समुद्र तल से 100 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। दुनिया में ऐसा कोई गाँव नहीं है जो समुद्र की इतनी ऊंचाई पे होने के बावजूद भी इतना खूबसूरत हो। इसीलिए तो वेरबो गाँव पूरी दुनिया में एक हैरान कर देने वाली खूबसूरती के लिए जाना जाता है। इस गाँव को देखकर ऐसा लगता है कि ये गाँव बादलों के ऊपर बसा है। वैसे तो इंडोनेशिया में कई सारे द्वीप हैं, उन्हीं में से एक द्वीपों की श्रृंखला है फ्लोर्स आइलैंड। साल 2012 में इस गांव को अपनी परंपरा और खूबसूरती के लिए यूनेस्को ने इस गांव को बैंकॉक में सम्मानित किया था। इस गांव में जो सबसे खास चीज है वो है यहाँ के लोगों का घर, जिन्हें ये लोग माबासिया कहते हैं। इनके घर दिखने में त्रिकोण होते हैं और किसी टोपी जैसे दिखते हैं। ठीक वैसी ही टोपी बर्थडे के मौके पर बच्चे अपने सर पर लगाते हैं। इनके घर के ऊपर जो छत लगा है वो छत बहुत ही कमाल का है, क्योंकि इनके घरों का छत जमीन को छूता है। इनके घर के पांच भाग होते हैं, जिनमें से हर एक भाग एक खास चीज के लिए निर्धारित है। जैसे कि पहला भाग, जिसे ये लोग लुटेरिया तंबू कहते हैं, इस हिस्से में परिवार रहता है, जबकि दूसरे भाग को ये लोग लोबो कहते हैं, जहाँ पर खाना और खाने से जुड़े सामान को रखा जाता है। तीसरे भाग को लेंटर कहा जाता है, इस हिस्से में अगली फसल के बीजों को रखा जाता है। चौथे भाग को लेम्प्रे कहा जाता है, ये एक ऐसी जगह होती है जो कि बहुत सूखी होती है और यहाँ पर उन्हीं चीजों को रखा जाता है जिन्हें पानी से बचाना होता है। और आखिरी में पांचवें नंबर पर घर का सबसे ऊपरी हिस्सा आता है, जिसे हिकांट कहा जाता है। ये लोग इस हिस्से को सबसे पवित्र मानते हैं और यहाँ पर ये लोग पूजा करते हैं। साथ ही यहाँ पर इनके पूर्वजों की मूर्तियाँ भी बनी होती हैं। इस वेरोबो गांव में बहुत कम घर हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इन लोगों में बहुत यूनिटी है। गांव के सभी लोग मिलजुल कर रहते हैं। यहाँ रहने वाले ज्यादातर लोग कैथोलिक धर्म को मानते हैं, परंतु इनमें से कुछ ऐसे परिवार भी हैं जो पुरानी परंपराओं को भी मानते हैं। इस वेरबो गांव में कुल मिलाकर चौवालीस लोग रहते हैं। इन लोगों के आमदनी का मुख्य स्रोत कृषि है। यहाँ के लोग कॉफी, लौंग और चेरी उगाते हैं। इस गांव की महिलाएं भी पुरुषों के साथ काम करती हैं। इस गांव में ना तो सड़क है, ना तो मोबाइल है और ना ही इंटरनेट है। इसीलिए तो इनके बारे में कहा जाता है कि ये आज भी सैकड़ों साल पीछे जी रहे हैं। यहाँ के लोग ज्यादातर मक्का और कसावा खाते हैं। हाल ही में ही जब इस गांव के बारे में दुनिया को पता चला तो यहाँ पर टूरिस्टों की लाइन लग गई। जब वो टूरिस्ट यहाँ रुके तो उनका कहना था कि यहाँ पर उन्हें जितना सुकून मिल रहा है उतना सुकून उन्हें आज से पहले कभी नहीं मिला था। शांति और प्राकृतिक सुंदरता का ये एहसास इससे बेहतर कहीं नहीं हो सकता है। यहाँ के लोग बहुत ही फ्रेंडली होते हैं। जब भी यहाँ बाहर से कोई टूरिस्ट आता है तो यहाँ के लोग उनके मेहमान नवाजी में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं। अगर आप भी इस गांव में जाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कम से कम पाँच से छह घंटे पैदल चलना होगा। रास्ते में आपको कई सारे घने जंगल और वनस्पति देखने को मिलेंगे। इस गांव को एप्रोमोरो नाम के एक शख्स ने अपनी पत्नी के साथ मिलकर 900 साल पहले बनाया था।